आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Friend इस क्वेश्चन में traveling sinusoidal wave के तीन एग्जांपल्स दे रखे हैं, ठीक है। यह है एग्जांपल नंबर वन, यह है एग्जांपल नंबर टू एंड ये है एग्जांपल नंबर थ्री, ठीक है। तो तीन इक्वेशंस दे रखे हैं एंड तीन ग्राफ बनाए रखा है, ठीक है। हम लोग को इनके इक्वेशंस को इनके ग्राफ के करस्पॉन्डिंग मैच कराना है, ठीक है। हर एक इक्वेशन का एक ग्राफ है, ठीक है। तो कौन किसका ग्राफ है ये सर्च करना है, ठीक है। सो देखो तीनों ग्राफ की खासियत क्या है कि इस ग्राफ का देखो तो ये काफी क्लोज क्लोज है लूप, ठीक है। सो इस ग्राफ का जो वेवलेंथ है, ओके, ये सबसे छोटा है, ओके। सो लैम्डा थर्ड जो है, ओके, ये सबसे छोटा है, ओके। उसके बाद इसमें देखो तो इसमें टोटल तीन लूप दिखाए गए हैं, ओके, एंड इनके लूप थोड़े क्लोज क्लोज हैं, ओके। सो इससे लैम्डा थ्री से थोड़ा सा बड़ा है लैम्डा टू, ठीक है। एंड सबसे बड़ा जो वेवलेंथ है, ओके, वो इस ग्राफ का है, ठीक है। सो सबसे बड़ा जो वेवलेंथ है वो लैम्डा वन का है, ओके। ये इंफॉर्मेशन हेल्प करेगा आगे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, इसीलिए इसको नोट कर लिए, ओके। अब हम लोग इक्वेशन देखते हैं, ठीक है। सो sinusoidal travelling wave के लिए एक जनरल इक्वेशन होता है, वो ये है y is equals to a sin k x minus omega t, ठीक है। यहाँ पे y जो है यह है displacement, transverse displacement of the particle of the medium, ठीक है। ये जो a है यह है amplitude of the wave, okay. K जो है इसको हम लोग वेव नंबर बोलते हैं एंड ओमेगा को हम लोग बोलते हैं एंगुलर फ्रिक्वेंसी, ठीक है। नाउ अब यहाँ पे कंसंट्रेट करो, ठीक है। X के साथ जो टर्म मल्टीप्लाई में है k, that is wave number, okay, इसका वैल्यू होता है k is equals to two pi by lambda, ठीक है। सो यहाँ से अगर हम लोग लैम्डा का वैल्यू निकालें तो lambda will be equals to two pi by k, ठीक है। अब हम लोग देख सकते हैं कि लैम्डा और k एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। सो जिसके k का वैल्यू ज़्यादा उसका लैम्डा होगा कम, जिसका k का वैल्यू होगा कम उसका लैम्डा होगा ज़्यादा, ठीक है। सो सबसे पहले हम लोग तीनों इक्वेशन के लिए जो k का वैल्यू है उसको नोट करते हैं, ठीक है। सो देखो यहाँ पे ध्यान से कि k किसको बोलते हैं, जो x के साथ मल्टीप्लाई में होता है साइन के अंदर, ठीक है, इसको हम लोग k बोलते हैं, ठीक है। सो सबसे पहले हम लोग फर्स्ट इक्वेशन के लिए k देखते हैं, ठीक है। सो अगर हम लोग इसके लिए k का वैल्यू देखें तो x के साथ मल्टीप्लाई में कौन है, थ्री, ठीक है। तो जो k होगा फर्स्ट इक्वेशन के लिए, सपोज कर लो ये है k1, okay, तो इसका वैल्यू है थ्री। सिमिलरली अगर सेकंड इक्वेशन के लिए देखें तो यहाँ पे x के साथ मल्टीप्लाई में क्या है, फोर, ठीक है। सो सेकंड इक्वेशन के लिए जो k होगा इसको हम लोग k2 से रिप्रेजेंट करते हैं, इसका वैल्यू होगा फोर। सिमिलरली अगर लास्ट इक्वेशन के लिए देखें तो इसके लिए k का वैल्यू कितना है, तो x के साथ मल्टीप्लाई में क्या है, सिक्स, ओके। सो इसके लिए जो k3 है सपोज कर लेते हैं उसका वैल्यू होगा सिक्स। नाउ हम लोगों ने देखा कि जिसके k का वैल्यू होगा कम, ओके, उसका लैम्डा का वैल्यू होगा ज़्यादा, ठीक है। सो यहाँ पे देखो तो k का वैल्यू सबसे कम किसका है, फर्स्ट इक्वेशन वाले का, ठीक है। सो लैम्डा का वैल्यू सबसे ज़्यादा किसका है, वो है equation that is graph number first का, ठीक है। सो जो इक्वेशन नंबर वन है, ओके, इसका जो मैच होगा वो होगा ग्राफ नंबर वन, ठीक है। नाउ सबसे ज़्यादा के का वैल्यू किसका है, वो है थर्ड इक्वेशन का, ठीक है। सो इसका जो लैम्डा होगा वो सबसे कम होगा, ठीक है। सो जो थर्ड इक्वेशन है यहाँ पे, ओके, ये वाई थ्री, ओके, इसका जो मैच होगा वो होगा हमारा ग्राफ नंबर थ्री, इसका लैम्डा का वैल्यू सबसे कम है, ठीक है। नाउ एक बच गया क्या हमारा इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। तो इसका जो मैच होगा वो होगा ग्राफ नंबर टू से, ठीक है। सो यहाँ से अगर थोड़ा सा अरेंज करके लिख लें तो हम लोग को मिलेगा वाई वन का मैच होगा ग्राफ नंबर वन से, ठीक है। वाई टू का मैच हो रहा है ग्राफ नंबर टू से, सिमिलरली वाई थ्री का जो मैच है ये में हो रहा है ग्राफ नंबर थ्री से, ठीक है। सो ये ऑप्शंस देखें हम लोग तो करेक्ट आंसर होगा मेरा ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। I hope you got it, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।